Hello friends, welcome to our channel the Prishita show. बहुत सारे पेरेंट्स को ये प्रॉब्लम आती है कि बच्चे दूध नहीं पीते हैं और बच्चे दूध क्यों नहीं पीते हैं, इसी बारे में आज इस वीडियो में हम बात करेंगे। और वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जब बच्चा छोटा होता है तो बच्चा ब्रेस्ट मिल्क पे होता है, मतलब ब्रेस्ट फीड पे होता है। फिर आफ्टर सिक्स मंथ्स, क्योंकि छः महीने तक हमें बच्चे को ब्रेस्ट फीड ही देना होता है, फिर आफ्टर सिक्स मंथ्स हम उसको फार्मूला इंट्रोड्यूस करते हैं, फिर बच्चा फार्मूला पे आ जाता है। एक साल कंप्लीट होता है तो फार्मूला भी बंद करके हम काउ मिल्क बच्चे को देना स्टार्ट करते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम हम काउ मिल्क ही देते हैं या फिर कोई एनिमल मिल्क या फिर आप पैक्ड मिल्क भी बच्चे को देते हैं। तो ये बच्चे के लिए बहुत सारा वेरिएशन हो जाता है। अगर आप ब्रेस्ट मिल्क के टेस्ट को देखें, आप फार्मूला के टेस्ट को देखें, आप एनिमल मिल्क के टेस्ट को देखें और आप पैकेट दूध के टेस्ट को देखें, तो इन सारे दूध के टेस्ट में भी बहुत डिफरेंस होता है, जिसकी वजह से बच्चे को मिल्क को एक्सेप्ट करना, दूध को पीना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। बच्चे ब्रेस्ट मिल्क बहुत ईजिली पी लेते हैं, लेकिन जब टाइम आता है उनका पैकेट दूध पीने का या फिर एनिमल मिल्क लेने का, तो उस टाइम पे उनको दूध पीना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बिकॉज ऑफ ब्रेस्ट मिल्क और फार्मूला, क्योंकि उसका टेस्ट बिल्कुल अलग रहता है। फिर सेकंड है कि बच्चे को डाइजेशन में भी थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है, क्योंकि ब्रेस्ट मिल्क बिल्कुल ईजी टू डाइजेस्ट है, आराम से डाइजेस्ट हो जाता है। फिर फार्मूला का डाइजेशन का अलग प्रोसेस है। फिर जब बच्चा एनिमल मिल्क पे आता है तो वो डाइजेस्ट करने में बच्चे को थोड़ा और टाइम लगता है, जैसे जैसे वो बड़ा होता है तो डाइजेशन का भी एक इशू होता है दूध के साथ में। फिर कुछ बच्चे को लैक्टोज़ का प्रॉब्लम होता है, कुछ बच्चों को दूध की वजह से, तो कई बार उस वजह से भी बच्चे को मिल्क एक्सेप्ट करना या मिल्क को पीना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। हमें ये लगता है कि बच्चा दूध क्यों नहीं पी रहा, क्यों नहीं पी रहा, बट बच्चे की बॉडी को थोड़ा सा समझ में आता है जब वो दूध पीता है तो हो सकता है उसकी बॉडी में कोई डिस्कम्फर्ट हो रहा हो। और बड़ा नॉर्मल सा कुछ बच्चों में होता है कि बच्चों को दूध नहीं अच्छा लगता, मतलब बच्चों को टेस्ट अच्छा नहीं लगता। तो इस वीडियो में हम बेसिकली बात करने वाले हैं कि क्या क्या तरीके, क्या क्या ट्रिक्स हम एज ए पेरेंट्स फॉलो कर सकते हैं कि बच्चे दूध जो है आराम से पी लें। कई बारी एक्चुअली रूल यही है कि बच्चे को आप नॉर्मली एक गिलास दूध, इवन मैं कहूँगी कि विदाउट शुगर, क्योंकि शुगर भी इतनी जल्दी एज में बच्चे को देना ठीक नहीं है। तो जो सही तरीका है वो यही है कि सुबह शाम बच्चे को दूध पीना चाहिए, बिना चीनी के पीना चाहिए, नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर वाला दूध है वो पीना चाहिए। बट कई बार बच्चों को वो दूध एक्सेप्ट करना, वो दूध पीना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बच्चे थोड़े से नखरे करते हैं कई बार दूध पीने में। बट क्योंकि दूध उनकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, दूध से बच्चे को कैल्शियम मिलता है, उनका ये जो अभी ग्रोइंग स्टेज है, बच्चा बढ़ रहा है, बच्चे को कैल्शियम की ज़रूरत है उसकी बोन्स के लिए, उसकी मसल्स के लिए, उसे प्रोटीन उसको मिल जाता है। अगर बच्चा काउ मिल्क ले रहा है तो विटामिन डी उसको मिलता है। तो बेसिकली दूध उसकी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम क्या कर सकते हैं कि बच्चा जो है आराम से दूध पी ले।
अब सबसे पहले तो मैं ये क्लियर करना चाहूँगी कि दूध के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि बच्चा सिर्फ दूध ही पिए। बात यह है कि डेयरी प्रोडक्ट्स बच्चे की बॉडी में डेली बेसिस पे उसकी डाइट में आपको इंक्लूड करना है। अगर अभी इस एज में जब जिसमें आप, आपका बच्चा है और वो दूध नहीं पी पा रहा है तो आप क्या कर सकते हो, ये सारा जो दूध के अंदर जितने भी मिनरल्स, विटामिन, प्रोटीन सब रहता है उसकी बॉडी में जाए। उसके लिए ज़रूरी है कि अगर इन केस बच्चा दूध नहीं पी रहा तो फ़िलहाल आप उसको दही दे सकते हो, उसको चीज़ दे सकते हो, उसको घी दे सकते हो, उसको पनीर आप दे सकते हो। तो बेसिकली दूध से बनी जो भी चीज़ें होती हैं आप वो उसकी डाइट में ऐड कर सकते हो। अगर बच्चे को दूध अच्छा नहीं लग रहा है तो दूध से बने जो प्रोडक्ट्स होते हैं, दूध से बनी जो चीज़ें होती हैं वो आप बच्चे को खाने के लिए दो, ताकि उसकी बॉडी में जो दूध की कमी है, जो जो पूरा न्यूट्रिशन दूध से उसको मिलना चाहिए, अगर वो दूध नहीं पी रहा तो वो बाकी प्रोडक्ट से उसको मिल जाए। अब हम क्या कर सकते हैं कि कई बार बच्चे को दूध का टेस्ट अच्छा नहीं लगता, तो टेस्ट के लिए हम क्या कर सकते हैं, टेस्ट के लिए अब या तो आप उसमें थोड़ा सा आ, आ, वैसे तो बच्चे को प्लेन दूध ही पीना चाहिए, बट अगर नहीं पी रहा है तो आप टेस्ट के लिए उसमें थोड़ा सा वनीला एसेंस डाल सकते हो। वनीला एसेंस डालने से वो दूध का टेस्ट थोड़ा सा अच्छा हो जाएगा बच्चे के लिए, बच्चा उसको आराम से पी पाएगा। या फिर और भी हेल्दी करने के लिए आप उसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट पाउडर ऐड कर सकते हो। ड्राई फ्रूट पाउडर बच्चों के लिए कैसे बनाना है उसकी रेसिपी ऑलरेडी चैनल पे है, आप चाहें तो जाके देख सकते हैं। तो बेसिकली उसका टेस्ट, दूध का अपना टेस्ट थोड़ा सा पीछे हट के टेस्ट थोड़ा सा उसका एनहेंस हो जाए, थोड़ा सा बढ़ जाए, थोड़ा सा अच्छा हो जाए, उसके लिए आप या तो वनीला एसेंस उसमें डाल दो या आप ड्राई फ्रूट पाउडर थोड़ा सा डाल दो, तो ये भी आप कर सकते हो। फिर दूध अगर एज इट इज़ आपका बच्चा नहीं लेना चाहता है तो दूध से बनी चीज़ें आप उसको दे सकते हो, और दूध से बनी चीज़ें बड़ी इंस्टेंटली बड़ा जल्दी से बन जाती हैं। जैसे पोहा की खीर हो गई, वो विद इन टेन मिनट्स रेडी हो जाती है। सूजी की खीर हो गई, मतलब सूजी की खीर में आप दूध ऐड कर सकते हो। पोहा की खीर आप बनाओगे तो पोहा बना के उसमें आप थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हो। और आपका दूध वाला दलिया आप बना सकते हो, दूध वाला जवे या सेवइयाँ अगर आप कहना चाहो तो वो भी आप बच्चे के लिए बना सकते हो। बेसिकली दूध अगर बच्चा नहीं पी रहा है तो आप ब्रेकफास्ट में या लंच में या डिनर में जब भी वो लेना चाहे, जब भी आप उसको देना चाहो तो आप दूध में कुछ भी बना के उसको दे सकते हो। पोहा हो गया, सूजी हो गई, दलिया हो गया और जवे, सेवइयाँ, ये सब हो गया। बाकी और जो भी ऑल्टरनेट आप देखना चाहें वो भी देख सकते हैं, तो उसमें भी आप दूध से बनी कोई भी चीज़ उसको दे सकते हो। फिर है कि कुछ फ्रूट्स बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं, तो शेक्स वगैरह हम लोग को भी बहुत अच्छा लगता है, हम लोग पीते ही हैं। तो फ्रूट जो भी बच्चे को अच्छा लगता है वो आप थोड़ा सा उसमें ब्लेंड कर दो या उसको शेक बना दो, उस फॉर्म में भी बच्चे को लेना वो बहुत अच्छा लगता है। तो अगर उस तरीके से मतलब बच्चा नॉर्मल दूध अगर नहीं ले रहा है तो वो भी आप कर सकते हो, कोई कुछ फ्रूट्स वगैरह डाल के उसका शेक या उसका प्यूरी टाइप बना सकते हो, तो वो भी बच्चा पी लेगा।
फिर आप थोड़े से ट्रिक्स और फॉलो कर सकते हो। बच्चों के लिए स्पेशली मग्स आते हैं, आप, आप, आप कस्टमाइज मग्स भी आते हैं। इवन आप बच्चे का नाम उस पर मेंशन करवा सकते हो, या बच्चे को किसी कोई कार्टून में स्पेशली इंटरेस्ट है तो वो कार्टून से रिलेटेड आप मग बच्चे के लिए मंगवा सकते हो। और आप बच्चे को बोल सकते हो कि स्पेसिफिकली ये जो मग है सिर्फ दूध पीने के लिए ही है, तो बच्चा, बच्चे को इंटरेस्ट आएगा। मतलब अगर वो कप उसको यूज़ करना है, वो मग उसको यूज़ करना है, तो उसको पता है कि इसमें उसको दूध ही पीना है। तो कई बार वो मग के इंटरेस्ट की वजह से भी बच्चे जो हैं दूध आराम से पी लेते हैं। फिर कुछ बिस्किट्स या कुछ कुकीज़ वगैरह अगर बच्चे के फेवरेट हैं तो आप दो से चार बिस्किट बच्चे को दे सकते हो दूध के साथ में, कि अगर आप दूध पी लोगे तो साथ में आप ये बिस्किट खा सकते हो। अब क्योंकि बच्चे को वो बिस्किट खाना है, क्योंकि बच्चे को वो बिस्किट अच्छे लगते हैं, और कहीं ना कहीं बिस्किट जब वो दूध में डिप करके खाता है तो थोड़ा सा टेस्ट भी उसका चेंज हो जाता है। तो आ, कुछ बिस्किट या कुकीज़ जो भी उसको अच्छा लगता है आप वो साथ में उसको दे सकते हो, और तो बच्चे तब भी जो है दूध पी लेते हैं। बच्चे को दूध पिलाने के लिए आप एक काम और भी कर सकते हो। होता क्या है कि जो काम हम करते हैं वो बच्चों को करना बहुत अच्छा लगता है। अब आप सोचो कि आप तो चाय या कॉफ़ी पी रहे हो और साथ में बच्चा बैठ के दूध पी ले, तो शायद ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो कुछ टाइम के लिए अपनी चाय या कॉफ़ी को साइड में रख के, या जिस टाइम पे बच्चा दूध पी रहा है आप दूध के साथ ही उसको कंपनी करें। आपको चाय कॉफ़ी पीना है तो आप साइड टाइम में पी सकते हो। तो बेसिकली जिस टाइम भी आपको बच्चे को मिल्क देना है आप उसके साथ में बैठ के दूध पियो, क्योंकि जो काम हम करते हैं बच्चों को वो करना अच्छा लगता है, बच्चों को हमारी कंपनी अच्छी लगती है। और बच्चे को कहीं ना कहीं ये फील होगा कि अगर आ, मतलब मॉम या डैड जो भी उसके साथ बैठ के दूध पी रहे हैं या फैमिली मेम्बर्स में कोई और, अगर वो दूध पी रहे हैं तो मुझे भी दूध पीना है, तो थोड़ा सा बच्चा भी इनकरेज होगा कि उसको दूध पीना है। फिर बच्चा अगर थोड़ा सा बड़ा है, थोड़ा सा समझ सकता है, तो उसको आप थोड़ा सा समझाओ कि आप दूध पियोगे तो आपकी बोन स्ट्रांग होगी, आप अच्छे से खेल पाओगे, या इस तरीके से जो भी ट्रिक फॉलो करके आप बच्चे को दूध की इम्पोर्टेंस थोड़ी सी बता सकते हो, तो उस तरीके से भी बच्चों को समझ में आता है और बच्चे आराम से जो है दूध पी लेते हैं। फिर अब ब्रेकफास्ट में कई बार आप कॉर्नफ्लेक्स के साथ में भी, कॉर्नफ्लेक्स भी अलग-अलग वैरायटी में और अलग-अलग टेस्ट में आते हैं, तो कॉर्नफ्लेक्स भी आप ले सकते हो। ब्रेकफास्ट में उसको कॉर्नफ्लेक्स के साथ में भी आप दूध जो है वो दे सकते हो, तो बच्चे ब्रेकफास्ट में वो भी बहुत अच्छे से खा लेते हैं। एक आप थोड़ा सा टेम्परेचर का भी ध्यान रख सकते हो। एक्चुअली तो फॉर्मूला यही है कि बच्चे को थोड़ा सा गुनगुना दूध, प्लेन दूध, विदाउट शुगर दूध पीना चाहिए। बट अगर बच्चा नहीं पी रहा है तो आप टेम्परेचर का थोड़ा सा ध्यान रखो। आ, कुछ बच्चों को जो दूध है थोड़ा गरम गरम सा या गुनगुना सा अच्छा लगता है, कुछ बच्चों को दूध रूम टेम्परेचर पे अच्छा लगता है, कुछ बच्चों को दूध थोड़ा सा ठंडा अच्छा लगता है। तो आप देखो आपके बच्चे को कैसा अच्छा लग रहा है। और बहुत ज़्यादा विंटर्स में आप ठंडा दूध उसको मत दो, आप रूम टेम्परेचर पे कोशिश करो कि बच्चा पी ले, क्योंकि रूम टेम्परेचर पे अगर वो दूध पी लेता है तो उसके लिए समर्स में भी अच्छा है और वो विंटर्स में भी अच्छा है। पर फिर भी आप टेम्परेचर का थोड़ा सा देखो, हो सकता है आपके बच्चे को गुनगुना दूध अच्छा ना लग रहा हो, हो सकता है रूम टेम्परेचर वाला दूध अच्छा ना लग रहा हो, हो सकता है ठंडा दूध अच्छा ना लग रहा हो। तो अपने बच्चे के टेस्ट को देखते हुए, अपने बच्चे को देखते हुए आप थोड़ा सा वो टेम्परेचर में वेरिएशन करके देखो, टेम्परेचर को थोड़ा सा वो करके देखो कि बच्चा हो सकता है गर्म दूध पी ले या नॉर्मल दूध पी ले या ठंडा दूध पी ले, तो वो भी एक केस हो सकता है।
आप बच्चे को दूध जब भी दे रहे हो, जिस भी फॉर्म में दे रहे हो, पहले उसको थोड़ा क्वांटिटी दे, पहले बच्चे के टेस्ट को समझ लें कि बच्चे को कैसा दूध अच्छा लग रहा है। मतलब अगर आप फ्रूट प्यूरी बना के दे रहे हो तो वो थोड़ा सा देख लो कि बच्चे को उस फ्रूट में वो दूध का टेस्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है, या वो पी पा रहा है या नहीं। या आप सूजी की खीर या कोई डिश उसको बना के दे रहे हो तो वो आप देख लो। बेसिकली दूध या दूध से बनी चीज़ें या कुछ और भी अगर आप बच्चे के सामने दे रहे हो, बच्चे को वो इंट्रोड्यूस कर रहे हो, तो आप थोड़ी क्वांटिटी में उसको दो। जब बच्चा उसको फिनिश कर लेता है फिर उसके बाद आप धीरे धीरे करके वो क्वांटिटी को बढ़ा सकते हो। फिर मैं आपको सजेस्ट करूँगी जो भी ब्रांड आप दूध का यूज़ कर रहे हो, हो सकता है आप एनिमल मिल्क यूज़ कर रहे हो, एनिमल में काउ मिल्क हो सकता है, बुफेलो मिल्क हो सकता है, हो सकता है आप पैक पैकेट में जो दूध आते हैं आप वो यूज़ कर रहे हो, उसमें भी बहुत तरह के होते हैं, फुल क्रीम दूध है, टोन दूध है। तो आप जो भी दूध यूज़ कर रहे हो, जो बच्चे को अच्छा नहीं लग रहा, आप थोड़ा सा वो चेंज करके देख लो, हो सकता है वो दूसरा दूध बच्चे को अच्छा लग जाए। अगर फुल क्रीम उसको अच्छा ना लग रहा हो तो फ़िलहाल टोन्ड उसको पिला के देख लो। हालांकि बच्चे को फुल क्रीम दूध ही पीना चाहिए, बट एक बार जब वो दूध पीना स्टार्ट कर देगा फिर उसके बाद में आप जैसे टोन एक बार ही उसने पीना स्टार्ट कर दिया तो दस पंद्रह दिन के बाद आप फिर से उसको फुल क्रीम पिला के देख सकते हो। तो इस तरीके से भी आप थोड़ा सा कर सकते हो। तो ये था पूरा वीडियो कि दूध आप बच्चे को किस तरीके से पिला सकते हो। दूध बच्चे की डाइट में ऐड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। दूध के बिना हर बच्चे की डाइट अधूरी है। बट एज ए पेरेंट्स हम बस ये ज़िद करके नहीं बैठ जाए कि हमें बच्चे को दूध ही पिलाना है। अगर इस टाइम पे आपका बच्चा दूध नहीं पी रहा है तो आप थोड़ा सा पेशेंस रख के उसको डेयरी प्रोडक्ट्स में ये कोशिश करो कि अगर वो दूध नहीं ले रहा तो डेयरी प्रोडक्ट ज़रूर ले, मतलब घी हो गया, चीज़ हो गया, पनीर हो गया, मतलब दूध से बनी जो भी चीज़ें हैं, ताकि उसकी बॉडी में दूध से जो उसको न्यूट्रिशन मिलना है उसकी कमी ना हो जाए। और साथ साथ आप ये ट्रिक्स फॉलो करते रहो, बच्चा किसी ना किसी तरीके से दूध पी लेगा, किसी ना किसी तरीके से बच्चे को दूध ज़रूर अच्छा लगेगा। बच्चा सिंपल दूध पी लेता है तो हमारे लिए काम थोड़ा ईजी हो जाता है और हर दिन नई डिश बना के देना थोड़ा सा काम टफ रहता है। बट आप पेरेंट्स हो, आपको थोड़ी सी मेहनत करनी ही है। अगर बच्चा दूध नहीं पी रहा है तो आपको चाहे शेक में उसको देना है, चाहे उसको कोई डिश बना के देनी है। और जब आप डिश में उसको दे देते हो तो आपका ब्रेकफास्ट या लंच का काम भी हो जाता है। तो ये थे कुछ ट्रिक्स, ये थे कुछ टिप्स जिससे आप बच्चे को दूध पिला सकते हो। तो I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना है, कमेंट करके ज़रूर बताना है वीडियो आपको कैसा लगा, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। आज के लिए इतना ही, आगे मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.